हेलो एवरिवन आज हम बनाएंगे चोको चिप्स चोको चिप्स को आप कीक में, आइसक्रीम में, कुकीज में डाल सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत असान है तो चलिए फ्रेंड्स चोको चिप्स बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए हमें आपे 125 ग्राम डार्क चोकलेट लिए हैं अगर आप डार कंपाउंड चोकलेट से बनाएंगे जोको चिप्स तो आपको सस्ता पड़ेगा इसे ओनलाइन पर्चेस करने का लिंक पैने डिस्क्रिप्शन वोक्स में दी दिया है अब चाहे तो इसके चिगह पर आप डारी मिल्क से भी जोको चिप् अगर आपके पास कांच का नहीं है तो आप स्टील का भी रख सकते हैं उसके बाद हम चॉकलेट को चूटा-चूटा करके डाल रही हूं ताकि जल्दी मेल्ट हो जाए अब हम इसे फ्लेम को में मीडियम रखना है फ्लेम को मीडियम कर देंगे और यह बहुत जल्दी पिल्ट को क्य arrest मेल्च होने लगा है कि यह बशचा से मेल्ट होना पगी हैं अब कैस को बंद कर देंगे आसा ही मेल्ट हो जाएगा अब हम इसे निकाल लिए हैं देखिए तो अच्छी से मेल्ट हो गया है अब हम इसे चार से पांच मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे अब तरक हम यहां पर थाली में अलमुनियम फॉल लगा ले रहे हैं अगर आपके पास फॉल पेपर ना हो तो आप इसके जगा पर बटर पेपर भी लगा सकते हैं अगर बटर पीपर भी ना हो तो प्लास्टिक लगा सकते हैं अब हम यहां पर ग्लास ले रहे हैं और यह मैं ब्लास्टिक बैग ले रही हूं अगर आपके पस ब्लास्टिक बैग ना हो तो आप दूद का जो पैकेट होता हो भी उसके जगा पर यूज कर सकते हैं इस तरह से ह हम इसे इस तरह से कर लेंगे इसके बाद हम जो चॉकलेट है हमारे ठंडा हो गया इसके अंदर डाल देंगे जिस तरह से हम महंदी का कॉन बनाते है उसी तरह से में बना लेना है देखे इस तरह से अब यहां पर रबर बैंड से बांध देंगे और यहां पर हम नीचे में कट कर लेंगे चुटा सा अब हम चुटा चुटा ड्रॉप्स बनाते जाएंगे जिस तरह से चोको चिप्स होता है उस तरह से अगर आपका ड्रॉप्स फैल रहा है तो आप थोड़ी दिर के लिए से और छोड़ दे चार-पांच मिनट के लिए तो फिर उसके बाद बनाएं इसे बनाने में बहुत मज आता है इसी तरह से हम सारी चोको चिप्स को बना लेंगे इसी तरह से हम सारी चोको चिप्स को बना लिए अब हम इसे सेट होने के लिए 10-15 मिनट के लिए ऐसा ही छोड़ दे या फिर फ्रीज में रख दे हम इसे फ्रीज से निकाल लिए 10-15 मिनट बाद अच्छे से सेट हो गया है अब हम इसे इस तरह से निकाल लेंगे अलग कर लेंगे बहुत असानी से निकल जाता है इसी तरस हम सभी को निकाल लिए हैं देखिए चोको चिप्स बहुत ही अच्छे बने हैं आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में फरके फ्रीज में रखके लंबे टाइम तक यूज कर सकते हैं आप इसे घर पे बना के जरूर ट्राई करें इसे बनाना बहुत असान है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो फ्लीज फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली पूर भी वीडियो आपसे मिसना हो बाई बाई